असलाम लेकूं मैं हूँ फरा हरसन और मैं आपको जावेत पबिशर्स में खुशाम दीद कहती हूँ आज हम पढ़ेंगे 4 प्लस जनरल नौलिज का यूनिट नमबर 13 प्लांट्स दियर टीचर्स आज को जो टॉपिक है वो है प्लांट्स यानि पोदे पोदे भी जानदार होते हैं दियर टीचर्स बच्चों को बताईए कि जिस तरह से हम इनसान जानदार हैं हम भी सांस लेते हैं और खुराग खाते हैं इसी तरह पोदे भी जानदार हैं और खुराग खाते हैं पोदे खुराग कहां से हासल करते हैं? पोदे सूरज की रोशनी से खुराग हासल करते हैं और इनके कितने हिस्से होते हैं बच्चों को बताईए कि इनके तीन हिस्से होते हैं जर, तना और पत्ते आएए चलते हैं अपने लेस्न प्लांट्स की तरफ The topic is plants Question number one How many main parts of a plant are there? पोदे के कितने हिस्से होते हैं? Answer is three पोदे के तीन हिस्से होते हैं Question number two Are plants living things? क्या पोदे भी जानदार हैं? Answer is yes जी हाँ पोदे भी जानदार है Question number three Which parts of a plant are above the ground? पोदे का कौन सा हिस्सा जमीन के उपर होता है? Stem and leaves तना और पते जमीन के उपर होते हैं जैसा के पोदे के तीन हिस्से होते हैं जड़, तना और पते जो जड़ होती है वो जमीन के अंदर वने हिस्से में होती है और जो तना और पते होते हैं वो पोदे के उपर होते हैं यानि के जमीन से बाहर Question number four which part of a plant is under the ground पोदे का कौन सा हिस्सा जमीन के अंदर होता है answer is roots यानि के जड़े जैसा कि मैंने आपको बताया कि पोदे की जड़ होती है वो जमीन के अंदर वाले हिस्से में होती है question number 5 where do the flowers grow जो फूल होते हैं वो कहां पे उगते हैं on branches जिस पोदे की शाखों के ऊपर फूल उपते हैं dear students I hope के आपको plants यानि पोदे chapter समझ में आया होगा जैसा कि मैंने आपको बताया कि पोदे भी जानदार होते हैं और इनके तीन हिस्से होते हैं जड़, तना और पते ये size में बड़े भी होते हैं और छोटे भी होते हैं और इन पर फूल भी उपते हैं और सबजीयां भी उपती हैं और ये सूरज की रोशनी से अपनी फुराग हासिल करते हैं आपने ये तमाम चीज़ें इसे से याद करनी हैं अपना बहुत साख खयाल रखेगा जुरे रहे बोलती किताबों के साथ